हेलो गाइज विक मैट तूर में आपका स्वागत है मैं हूँ राकेश और दिल्ली मुंबई एक्स्प्रेस्वे में गुजरात में जो काम चल रहा है इसके अपरेट के बारे बताऊगा कि कहां पे क्या चल रहा है क्या नहीं तो अभी मैं आया हूँ दोस्तो आरो भी पे रेल वेस्ट रूठ है यह तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो रेल वेस्पान है इसके उपर कमपोजिट गडर आएगा इसलिए यहाँ पे अभी गडर को एसेंबल करने का काम यहाँ पे जारी है आप देख रहे सामने और ऐसे इसको श्टिल गडर भी कह सकते हैं देखे फ्रेंड्स यह एवन साइड है औ और एवन साइड में अभी सारे पियर और सारी पियर केफ रेडी हो चुकी है बंके और यहाँ पे अभी गडर इरेक्शन करना अभी बाकी है यहाँ पे तो देखिए फ्रेंग्स इस साड में हम जाएंगे तो एमदाबाद आएगा और इस साड पर जाएंगे तो मुंबई आएगा तो ये एमदाबाद से मुंबई वाली रेलवे लाइन है और देखिए यहाँ पे भी एटू साइड में जो रेलवे स्पान है वहाँ पे पीयर और पीयर कैप रेडी हो चुके है और यहाँ पे अभी गड़ा रिजिक्शन करना बाकी है तो सामने देखिए फ्रेंस दोनों साइड में लेप साइड और राइट साइड दोनों साइड में गड़ा रिक्शन हो चुका है और यहाँ पे अभी बाकी है और रेलव स्पान पे भी गड़ा रिक्शन बाकी है यहाँ पे देखिए यहाँ पे दोनों साइड में फोल विड़ में पिक्क्यूसी हो चुका है और MBCB का काम भी यहाँ पे अभी चालू है और आगे देखिए एक वीव पी है वह कल अंडर पास है तो वहाँ पे दोनों साइड में अभी आरिवल बना बाकी है भारत माला परियोजना का यह दिल्ली मुबई एक्सप्रेस वे है और यह ग्रीन फिल्ड एटलेंड एक्सप्रेस वे है तो फ्रेंस यहाँ पे भी एक ब्रीज का निर्मान कारिया जारी है यहाँ पे एक ब्रीज बन रहा है और आप देख रहे हैं कि सामने ग्रेडिंग भी हो रहा है और एक रोलर भी है उससे रोलिंग भी हो रहा है और एक वाटर टेंकर से वाटरिंग भी हो रहा है तो यहाँ पे अभी ground level को ठीक किया जा रहा है क्योंकि बहुत जल यहाँ पे गडर इरेक्षन का काम स्टार्ट होने वाला है और friends जिस जगा पे crane को खड़ा किया जाएगा उस जगा को एकदम watering rolling करके grading करके एकदम compact किया जाएगा हो कि क्या जाएगा है कर दो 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 कर पुम पुम प्रफूने करने प्रफूने करते हैं कि कि अपन्टों नहां भुटर्दटी कि अन्हाओ नहां भुटर्ट कि अच्ट आपरो जैंड़िए जहां रहां है और दिखे दूस्तों यहाँ पे भी एक परीज बनने जा रहा है तो यहाँ पे भी रोड के दोनों साइड में अभी पियर लिप्ट का काम जारी है यहाँ पे इसका कंक्रीट का काम जारी है और यहाँ पे आप देखरे हैं कि यहाँ पी पिक्क्यू सी का काम अभी जारी है और यहाँ पे भी एक ब्रीज का निर्मान कारीय हो रहा है और इसके दोनाओ साइड में आरी वाल तो यह ठीक्ल अरी वाल पे अभी पिक्यूसी今天 का और हाईवे में अभी इतना काम बाकी नहीं है स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर का काम अभी चल रहा है और हाईवे का भी दोनों साड़ में जहां पे स्ट्रक्चर के दोनों साड़ में जो भी आरी वो ला रही है उसी जगा पे बाकी है बाकी सारी जगा पर हो गया है काम अब आज चुके हैं मिनी रिवर के बास यहाँ पर एक मिनी करके विवर जा रही है इसके उपर अभी ब्रीच का निर्मान कारिया जारी है और यहाँ पर सारे पियर और पियर कैप हो चुके है अभी अभी यहाँ पर बहुत जल्द ही इसके उपर गड़र इरिक्षन का काम स्टार्ट होने वाला है तो आप देख रहें सामने कितनी सारी क्रेने आके यहाँ पे खड़ी हो गई है और जाजा पे सेटप बन गया था यह क्रेन खड़ी करने का वहाँ पे अपना सेटप जमा लिया है और यहाँ पे अभी लगबग 5 क्रेन आ चुकी है गड़ा रिरिक्षन के लिए प्रषब कर दो कितनी सारी के अपना सेटभी है सामने नीचे की साड आप देख रहें कि वहाँ पग इक क्रेंद सेट अप हो चुकी है। उसने अपना सेट अप बना लिया है वहाँ पे और इस साड में अप देख रहें कि एक ख़ड़ा यह है और वहाँ पे अभी कटिंग का मचमत्री रही है इसके विशन कर रहा है वो और वह बहुत भी सेट अब बना रहा है वहाँ पर इसके विशन करके ग्रेडिंग किया जाएगा रोलिंग करके वहाँ पर भी एक क्रेंड सेट किया जाएगा सब्सक्राइब सेट पर की में अबना रहा वहाँ पर यहाँ पर देख हुआ है कि आरोडबलू पर खेंसिंग कि अब दुदक आएगा का काम हो चुका है और स्टाइट स्लो प्रोटेक्शन का काम अभी जारी है यहाँ पर आप एसके वुटर देख रहे हैं यहाँ पर ट्री प्लांटेशन के लिए अभी खड़े करना स्टार्ट कर दिया है तो आपको दिखाता हुए यहाँ पर तो देखिये प्रेंड्स यह अपना ट्रेंड है और यह है अपना बांट्री है यह तो यह दोनों के बीच में भी ट्री प्लांटेशन होगा तो यहां पे row 1 में small tree row 2 में middle tree और row 3 में tall tree लगाया जाएगा यानी जो पहली line है उसमें small tree लगाएगा नी छोटा価 रहेगा दूसरी line में उससे थोड़ा बड़ा paid रहेगा medium paid रहेगा और जो last row रहेगा last line रहेगी उसमें बड़ा paid रहेगा कर दो कर दो कर दो और देखी यहाँ पे भी ब्रीच का एक निर्मान कार्या जारी है और यह पादरा से सिंग रोट वाला रोड है और यहाँ पे अभी बहुत सारे गडर इरेक्शन हो चुके है और यहाँ पे A2 साइड में अभी आरीवल का काम जारी है और A1 साइड में अभी आरीवल का काम स्टार्ट नहीं हुआ है क्योंकि वहाँ पे अभी डाइवर्जन दिया हुआ है और ट्राफिक चल रहा है वहाँ पे तो उमीद करता हूँ दोस्तो आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी और यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ सेर करना न भूले और जो दोस लोग मेरी चैनल पे नए है वो मेरी चैनल को सब्स्राइब करना और बेल आइकन को प्रे आपको मिलती रहे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद